चार दिनों से लापता युवक का मिला सौ परिजनों ने लगाया हत्याकारोग दारू परखन निवासी विकास कुमार उर्फ उमा रजक पिता कनहाई रजक जो पिछले चार दिनों से घर से लापता था उसका सौ बुधवार को इंडी आरिफ की टीम ने चार घंटे की काफी मसकत के बाद चीरुआ के पत्थर ख़दान से निकाल लिया है वहीं सो को देखते ही उसके परिजनों का रो रोकर बुरा हल है बताते चले कि चार दिन पहले उसकी गुमसुदगी का अवेदन दारू थाना को दिया गया था साथ ही उसके परिजनों के द्वारा धुनने का भी प्रयास चल रहा था इस संबंध में उसके परिजनों ने बताया कि चीरुआ गाओं के बंद पड़े ख़दान के पास उस युवक के पहने कपड़े वह चपल से उसकी पहचान सुनेशित की गई इसी सक के आधार पर ग्रामि पताया है तो वहीं इस मामले में पूछे जाने पर धाना प्रभारी बीजे कुमार सिंग ने बताया कि अभी कुछ कहा नहीं जा सकता पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद ही बताया जा सकता है फिलहाद सो को पोस्ट माटम के लिए सदर स्टल भेज दिया गया है खबर 365 के लिए दारू प्रखंड से सुमन सुनहा की रिपोर्ट बताया से थ्यूनर के ली दूकान है सर्मा का होटल करके है दारू में दारू स्कूल प्राम ञाहिं ही स्म्डिव में है फिर कि भीके olduğ कि अलगने कि भीज बंदू के बड़ यूड में जड़त न्याम के उसके बाद निकर बुलतर आफ है बाद हाने कट हा सञोड जह तक दीख रहा है तो में सही उसका बात हुआ है। को देखने के लिए देख के रहें ख़वर 365 न्यूज साथी लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।